देखिए, आज तो प्रधानमंत्री ने एक और मुद्दा उठा दिया है कि ये सनातन विरोधी हैं, तो क्या सनातन विरोधी होने का जो नुकसान है वो इंडिया अलायंस को भुगतना पड़ेगा? यही है मेरा दूसरा राउंड। और आइए आप खड़े हो जाइए, नाम बताइए अपना।
मेरा नाम राजू है और मैं अंबेडकर
आपको ये लगता है कि सनातन विरोधी होना या इंडिया अलायंस जो आरोप बार बार लगाया जाता है सनातन विरोधी हैं?
देखिए, इस बारे में कोई व्यक्तिगत राय मेरी इतनी है नहीं। मेरा सवाल दूसरा है। मेरा नाम राजू है, मैं अंबेडकर विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य का छात्र हूँ। अभी लोकतंत्र की बात हो रही है, लोकतंत्र खतरे में है या नहीं है? देखा जाता है कि जैसे चुनाव आते हैं कितने सारे नेता एक पार्टी से दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। हम लोगों को लोकतंत्र खतरे में अगर नहीं है तो फिर लोकतंत्र में बेवकूफ़ भी तो बनाई जा रहा है। हम किस बिहाफ पे आपको वोट दें जब आप अपनी ही पार्टी के नहीं है?
हम्म।
कल को हम आपको वोट दें और आप भी किसी और पार्टी में चले जाएँ।
अच्छा, नेताओं का पार्टी बदलना। अच्छा, ये बताइए, सनातन धर्म को लेकर जो बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं, हम खड़े हो जाइए, क्या सनातन विरोधी का नुकसान उठाना पड़ेगा इंडिया अलायंस को, जिस तरीके के आरोप लग रहे हैं, जिस तरीके के बयान आ रहे हैं?
देखिए हम लोग जो है, पहले तो मेरा नाम ज्योति सिंह है और मैं ये कहूँगी कि हमारे जो मोदी जी हैं उन्होंने राम को लाया। सनातन का तो हर जगह बोलबाल है, हर जगह राममय हो गया है, देखने को मिल रहा है। और जैसे हमारे भाई साहब ने बोला कि महिलाओं के लिए क्या किया, महिलाओं के लिए तो बहुत कुछ किया, धुएं से सच में मुक्ति हुई और शौचालय का सच में निर्माण हुआ। बाकी युवाओं के लिए धीरे धीरे होगा, टाइम लगेगा। इतना भ्रष्टाचार हो गया कि उसको साफ होने में टाइम लगेगा।
यानी सनातन का विरोध करना नुकसान कर सकता है इंडिया अलायंस।
बिल्कुल, सनातन का क्यों विरोध करना, सनातन।
आप बताइए अखिलेश जी, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बोल दिया कि जो अपने आप को यदुवंशी कहते हैं उन्हें भगवान श्री कृष्ण का अपमान क्यों नहीं दिखाई देता?
दो तीन सवाल प्राची जी इस बीच में आए हैं, मैं उस
पहले मेरे सवाल का जवाब, फिर अपने साथियों के सवाल का जवाब दीजिएगा।
हम उस पर भी आ जाते हैं।
हम्म
आपका सवाल सनातन
डिबेट खत्म होने के बाद आएँगे ना, उस पर भी आएँगे, आएँगे उस पर भी आएँगे।
नहीं, हम शुरू वहीं से कर लेते हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म
आप जितने बेचैन और परेशान दिखते हैं हम उतने ही प्यार से हैं।
मैं हंस रहा हूँ और आप कहते हैं परेशान हूँ।
सनातन के ठेकेदार ये नहीं है, ये पूरा देश में जो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं सब लोग उसकी जीवन शैली है, जो संस्कृति है वो जीवन में आचार विचार संस्कार और त्योहार से एक संस्कृति का निर्माण होता है और वो संस्कृति है जिसे सनातन कहते हैं।
हम्म।
उसके ये ठेकेदार बन गए हैं, मोहर लगाते हैं, सर्टिफिकेट इशू करते हैं। लेकिन इस देश में उस संस्कृति को मानने वाला एक एक आदमी है जिसका उसका भी उतनी है जितनी इनकी है। हालाँकि अतिक्रमणवादी व्यक्ति हैं ये लोग हैं, इसलिए उस पर कहते हैं कि नहीं साहब हम ही करें।
अच्छा, तो सनातन पर एक के बाद एक हमले पर आप लोग क्यों आपत्ति नहीं जताते हैं?
एक बात
आपके अपने नेता कह रहे हैं पूजा पाठ पाखंड है,
नहीं, पूजा पाठ पाखंड है ये किसने बोला है?
रामगोपाल यादव जी ने।
नहीं, वो उनकी राय, उन्होंने कब बोला मेरे नॉलेज में ये बात नहीं है। लेकिन एक
अब अपने नेता,
अरे भाई
मिनट, एक मिनट, एक मिनट
देखिए विडंबना देखिए, आप
टीवी
प्राची जी, मेरी बात पूरी
अपने
पर आते हो,
सुन ले।
नेताओं के बयानों को पढ़कर
टीवी देखना तो चाहिए।
नहीं, मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
नहीं आते हैं। हाँ।
इस देश में भगत सिंह थे जिसको पूरी दुनिया में शहीद आजम कहते वो नास्तिक थे, क्या आप देशद्रोही कह देंगे उनको? ये आजाद भारत है, इसमें संविधान में हर विचार का
सर, नास्तिक होना नास्तिक होना और किसी धर्म का अपमान करना, अखिलेश जी, जमीन आसमान का अंतर है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं।
आप नास्तिक हैं तो आप सनातनियों का अपमान नहीं कर सकते हैं।
आप आप वो वो नहीं, पूजा पाठ और पूजा पाठ सिर्फ हिंदुओं में नहीं होता, मुस्लिम लोग भी इबादत करते हैं, क्रिश्चियन भी पूजा करते हैं, तो
हम्म।
मुझे मुझे जवाब देने का मौका दीजिएगा।
सभी धर्मों में पूजा पाठ है, ये बात नहीं है। हमारी आपने जो पहले बात कही,
अच्छा आपने कहा, अच्छा आपने जो कहा उसका जवाब जनता ही दे दे तो ज्यादा बेहतर है।
नहीं मैं आपने मेरे दो तीन सवाल थे, मुझे बोल लेने थे प्रति एक मिनट के।
ए, एक सेकंड में बोलने दे रही हूँ। देखिए बहुत सारे हाथ उठ रहे हैं, इनका ही जवाब दे, आप हैं, मेरे सवाल तो फिर भी आप दाएं बाएं कर देते हैं। नाम बताइए अपना।
मेरा नाम अनुभव पांडे है और मैं
अच्छा बताइए, टीका लगा कर आए, आपको भी लग रहा है पूजा पाठ पाखंड है?
पूजा पाठ पाखंड नहीं है, लेकिन हमारा प्रश्न मैम पहले पूछने दीजिए बीजेपी सरकार से। जो मेरा प्रश्न है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आप सुन सुन भैया हो, सुन सुन बहिनी हो, हमरा कहनवा काहे बर्बाद करता हा छात्र के तू जी, जीवनवा। ये इन्हीं की सरकार है जिनकी सरकार के अंदर पेट का पेपर लीक होता है, कांस्टेबल का पेपर लीक होता है, आर ओ ए आर ओ का पेपर लीक होता है, और इन्हीं के छत्र छाया में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र पिछले सात चार वर्षों से संघर्ष कर रहे हैं। चार सौ फी चार सौ परसेंट की ये भटकाने के लिए है।
यानी सनातन का मुद्दा जो ये लेकर आते हैं वो भटकाने के लिए है।
और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के 400 परसेंट फीस वृद्धि हुआ है, वो भी इन्हीं के कार्यकाल में।
ठीक, अच्छा ये
वो यूनिवर्सिटी
मैं जवाब दे दूं?
बाकी बाकी आपके लोग भी हैं, ठीक है।
वो यूनिवर्सिटी।
पेपर लीक का मुद्दा है, सनातन का मामला कौन बताएगा?
मैं जवाब तो दे दूं मैडम, तीन चार इकट्ठे हो गए।
क्या ये वाकई में मुद्दे भटकाने की वो है? खड़े हो जाइए, नाम बताइए अपना।
जी, मेरा नाम सौरभ सैनी है, मैं आईएमए कॉलेज से हूँ। सी मैं ये समझता हूँ कि अ, मैं मार्केट एनालिसिस बहुत रखता हूँ, फाइनेंस का स्टूडेंट हूँ, एमबीए।
सनातन का विरोध करना या सनातन पर बयान देना ये चुनावी मुद्दों को भटकाना है या वाकई में ऐसा हो रहा है?
नहीं, वाकई में ऐसा ही हो रहा है, भटकाया जा रहा है। मेरे हिसाब से बीजेपी जो है वो एक अच्छा काम कर रही है और वो ही आगे आएगी फॉर श्योर।
अच्छा, सनातन धर्म का विरोध करना क्या नुकसान करेगा इंडिया अलायंस को? बताइए, नाम बताइए।
राधिका।
हम्म
सनातन धर्म का विरोध नहीं करना चाहिए क्योंकि पूरी इंडिया है और यहाँ पे हिंदू का जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा है और अगर जो पार्टी विरोध करेगी वो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं अपने आप को ही डुबा लेगी।
हम्म अच्छा, कौन कर रहा है विरोध?
अदर पार्टीज कर रही हैं लेकिन मोदी जी सपोर्ट कर रहे हैं
मोदी जी सपोर्ट करें किसे?
सनातन धर्म।
सनातन को सपोर्ट कर रहे हैं। अब देखिए ये विरोध तो जनता को भी नजर आ रहा है।
दो बातें हैं प्राची जी, जैसे आप, मैं बस दस सेकंड लूंगा।
बहुत जल्दी जल्दी फिर जवाब देंगे। हम्म
जैसे पहले आपने महिलाओं पे सवाल उठाया, मेरे नेता, मेरी समाजवादी पार्टी आरक्षण, महिला आरक्षण का विरोध नहीं करती है, मैं मंच से बोल रहा हूं आपके। हमारी पार्टी का कहना यह है कि ये जातियों का देश है, नाई, धोबी, तेली, कार, कुमार, बढ़ई, लोहार, उन समा, उस समाज की महिलाओं को भी हिस्सेदारी मिले, इसलिए जातीय आरक्षण उसमें लागू हो, ये समाजवादी पार्टी की मांग है।
हम्म अब देखिए बात सनातन विरोध की कर रही हूं, आप लौट कर महिलाओं पर चले गए, महिलाओं के मुद्दे से आगे निकल गई हूं अखिलेश जी। अखिलेश जी सवाल थे यहाँ पर कुछ लोगों के, उन सवालों के जवाब देने थे आपको, आपको बताना था कि सनातन विरोध क्यों, जनता के बीच में मैसेज कैसे जा रहा है।
हम महिला आरक्षण के पक्ष में। जातियां भी सनातन का ही
नाम बताइए अपना।
मेरा नाम हर्षित कश्यप है, I am from IME college.
हिस्सा है।
अच्छा पहले ये बता दीजिए, सनातन को लेकर इतनी जो बातें की जा रही हैं उसमें आप क्या सोच रहे हैं, कौन सनातन विरोधी और कौन सनातन के पक्ष में?
मैम सबसे पहले तो मैं ये बात बोलना चाहूँगा कि बीजेपी को अगेंस्ट बताया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो ट्रिपल तलाक फिर वो बैन ना हुआ होता, वो योगी जी की वजह से ही हुआ है ट्रिपल तलाक बंद। और जो सनातन का वो है, वो बहुत सालों से लड़ाई चलती आ रही थी, जो राम मंदिर के बारे में बोलते हैं, तो वो बस मोदी जी ने वो उनको हक दिलाया और ऐसा नहीं है उन्हें भी ज़मीन दी है।
ठीक है, अब जवाब दीजिए शिवम त्यागी, जवाब बोलिए। सनातन का मुद्दा आपने बनाई दिया, एक छात्र कह रहा है मुद्दे भटकाने के लिए आप सनातन की बात करते हैं।
देखिए, आप सब युवा हैं, आप सब युवा हैं, दिमाग इंसान के दिमाग में थोड़ी विजडम होनी चाहिए। ये कहते हैं कि सनातन का और आप कहते हैं विरोध नहीं होना चाहिए। मैं भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता होने के नाते होता हूं, किसी धर्म का विरोध नहीं होना चाहिए। अगर किसी की भी धार्मिक प्रैक्टिसेस है वो मनाए, खुशी से मनाए, सम्मान से मनाए, लेकिन सनातन को लेकर, द्वारका को लेकर इनके नेता मजाक उड़ाते हैं। जब मेरे प्रधानमंत्री तिहत्तर साल की उम्र में कई सौ फीट नीचे जाकर जहां पर हमारे भगवान श्री कृष्ण रहे, वहां पर अगर पूजा करते हैं तो ये उसके मजाक उड़ाते हैं। इनकी हिम्मत है किसी दूसरे धर्म के बारे में ऐसा बोल दें? इनकी गर्दन कहीं और पड़ी होगी, लेकिन, लेकिन उस पर नहीं बोलेंगे, अपने आप को फर्जी सनातनी भी बताएंगे और फिर उसका अपमान भी करेंगे। अब दूसरी बात पर आता हूं, कई सारे सवाल हैं। एक कहा मेरे दोस्त ने कि ये कहते कि नहीं नहीं हम महिला आरक्षण का विरोध नहीं करते। अरे करते तो अब तक और जो एक आधी सीटें दो तीन स्कूटर पे सांसद आ जाते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं। करके देखो, महिलाओं का बहुत अपमान पहले कर चुके हैं आप लोग। तीसरी बार एक मेरे मित्र ने कही कि आ, इस देश में जो नेता हैं वो एक पार्टी से दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, इस तरीके से लोकतंत्र खत्म हो जाता है। आप अंबेडकर यूनिवर्सिटी से हो, दस सेकंड में इसलिए बता रहा हूं। राष्ट्रीय सरकार में, पहली राष्ट्रीय सरकार में जो इस देश में आजाद होने के बाद बनी, उस देश में बाबा भीमराव अंबेडकर इस देश के कानून मंत्री बने। उनका एक यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर कांग्रेस से टकराव हुआ तो उन्होंने वो सरकार छोड़ी और उन्नीस सौ चौवन में कांग्रेस के खिलाफ ही चुनाव लड़े। वो अलग बात है कि इन लोगों ने कांग्रेस ने हरवाया उनको और फिर पचपन में लड़े और फिर हरवाया उनको।
ठीक,
इसलिए अगर इस देश में जनता अपने नेता समय समय पर एक दूसरे को पसंद कर सकती है तो नेताओं का भी वो अधिकार है, क्योंकि वो भी जनता के बीच में से ही निकल कर आते हैं। कुछ चीजें और हैं। एक बात और हुई कि छात्रों का पेपर लीक। मैं दोस्त एक चीज आपको कहना चाहता हूं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, जिस तरीके की व्यवस्था में दिक्कतें हुई उसको ठीक करेगी सरकार, कर रही है। लेकिन ये एक सच्चाई है कि केंद्र सरकार का कोई भी एक पेपर लीक नहीं हुआ, लेकिन राजस्थान में वही पेपर लीक होता है तो ये लोग जवाब ही नहीं देते, बिल्कुल चुप ही हो जाते हैं।
यूपी में तो हुआ ना, यूपी में तो हुआ ना, यूपी में आपकी सरकार है।
मैं कह रहा हूं हम उस व्यवस्था को ठीक करने के लिए तैयार हैं, कार्रवाई के लिए तैयार हैं, लेकिन हम इस चीज को बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि अगर व्यवस्था बेकार है या व्यवस्था में कोई परेशानी है या कोई छुटपुट दिक्कत है तो हम उसको ठीक नहीं करेंगे।
मैं आ रही हूँ निवान जी, लेकिन देखिए।